नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप लोग का दोस्त वैद्य मनोज सिंह मौर्य आप लोगों के बीच एक आज अद्भुत पौधा लेकर के आऊँगा, जिसे चमत्कार ही समझें। आज तक बहुत से लोग उसको कचरा समझते आए हैं, लेकिन मैं आज उसका नाम, पत्ता, डंठल, उस पौधे का पंचांग मैं दिखाऊंगा आप लोगों के बीच, और कुछ उसका खासियत है वो भी बताऊंगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं, AYURVEDIC JUNGLE PARICHAIIKA में, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को दबा दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर भी ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे परिचित हो सकें। चलिए मैं आप लोगों को लेकर के चलता हूँ। तो चलिए दोस्तों मित्रों, आज हम जानते हैं इस शीशम के बारे में। बहुत से लोग इसे इसे शीशो भी कहते हैं और यह बहुत ही अधिक मात्रा में देखने को मिल भी जाता है। इसका फर्नीचर का भी काम होता है। तो चलिए मैं आज इसका परिचय, गुणधर्म और इसका औषधि उपयोग के बारे में हम बात करेंगे और आप लोगों को इससे भली भांति परिचय भी कराएंगे। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस YouTube चैनल AYURVEDIC JUNGLE PARICHAIIKA व आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर इस वीडियो को सबसे पहले देख रहे हैं, कृपया स्किप न करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कमेंट अवश्य करें। तो शीशम को संस्कृत में शिष्या, कुष्ठसारा, पिपला, युगपत्रिका, कपिला, हलपत्री, तीव्र धुमका, श्वेत शिष्या, कपिल शिष्या इत्यादि नामों से जानते और पहचानते हैं। तो दोस्तों मित्रों, आपके क्षेत्र में इसे किस नाम से जाना और पहचाना जाता है, कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। शीशम का वृक्ष 60 फुट तक या इससे भी ऊंचा होता है। यह भारतवर्ष में सभी गर्म क्षेत्रों में वनों में होता है। इसके पिंड की गोलाई 6 से 12, इसकी छोटी शाखाएं नीचे की तरफ लटकती हुई और रोएदार होती हैं। इसके पिंड की छाल 1 इंच तक मोटी और कुछ पीलापन लिए भूरे रंग की होती है। इसके पत्ते गोल और नोकदार बेर के पत्तों के समान होते हैं। नवीन हालत में ये अच्छे साफ हरे रंग के होते हैं, मगर पुराने होने पर ये कुछ काले और हरे रंग के हो जाते हैं। इसके फूल बहुत छोटे सफ़ेद या चंदनिया रंग के गुच्छों में होते हैं। इसकी फलियां बहुत चपटी और पतली होती है। हर एक फली में दो दो, तीन चार, तीन तीन चपटे बीज निकलते हैं। शीशम की लकड़ी बहुत मजबूत, भारी और दृढ़ होती है। शीशम की तीन जातियां होती हैं, काली, सफ़ेद और पीली। पीले शीशम को संस्कृत में कपिल सिस्पा, सफ़ेद शीशम को श्वेत सिस्पा और काली शीशम को कृष्णसार कहते हैं। इस वृक्ष की लकड़ी और बीजों में से तेल निकलता है, निकाला जाता है, जो औषधियों के काम आता है। इसका गुण धर्म मैं बता दूं, शीशम स्वाद में कड़वा, तीखा, कसैला व स्वभाव से गर्म होता है। यह कामोदीपक, कफ निसारक, कृमिनाशक, ज्वरनाशक, प्यास बुझाने वाला, गर्भ को गिराने वाला तथा दाह को शांत करने वाला होता है। यह चर्म रोग, वर्ण, रक्त रोग, सफ़ेद कुष्ठ, अतिसार को दूर करने वाला होता है। इसके पत्ते नेत्र रोगों में फायदेमंद होते हैं। यह गीली खुजली, शरीर की जलन, उपदंश, पेट के रोग और पेशाब की जलन को शांत करने वाला होता है। इसकी जड़ संकोचक होती है और इसका तेल चर्म रोगों पर लगाने से लाभ पहुंचता है। इसके पत्तों का काढ़ा सुजाक की तीव्र अवस्था में दिया जाता है। इसकी लकड़ी धातु परिवर्तक समझी जाती है। यह कुष्ठ, विस्फोटक, खुजली और वमन को रोकने के लिए उपयोग में ली जाती है। इसका औषधीय परिचय मैं बता दूं, इसके पत्तों का क्वाथ पिलाने से फोड़े फुंसी मिटते हैं। कोढ़ में इसके पत्तों का क्वाथ या बुरादे का क्वाथ पिलाया जाता है। इसके पत्तों को गर्म करके स्तनों पर बांधने से और इसके काढ़े से स्तनों को धोने से स्तनों की सूजन उतरती है। शीशम के दस मासे बुरादे को आधा पाव पानी में औटाकर आधा पानी रहने पर उसमें इसी शीशम का शरबत मिलाकर 40 दिन तक पीने से कुष्ठ में बहुत जल्द लाभ मिलता है। शीशम के बुरादे का शरबत बनाकर पिलाने से रक्त विकार मिटता है। इसके पत्ते या बुरादे का क्वाथ पिलाने से बमन बंद हो जाती है। सुजाक की अत्यंत तीव्र पीड़ा में इसका क्वाथ पिलाने से लाभ होता है और औरतों को सफ़ेद पानी का गिरना बहुत जल्द बंद हो जाता है। इसके लिए इसके तीन चार पत्तों को पीस करके डेली सुबह बासी पेट लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। तो चलिए दोस्तों मित्रों, मैं फिर कल मिलता हूँ एक नई और एक रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।